So guys, accessibility settings एक ऐसी सेटिंग है जिसका हमें कभी ना कभी और इवन हर जगह पर यूज़ करना ही पड़ता है। कभी हमारा talkback बोलना बंद कर जाए, साथ छोड़ जाए हमारा, और कभी हमको टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग में जाना है, कुछ भी करना है, कभी भी जरूरत पड़ सकती है। अब भैया accessibility सेटिंग में जाने के लिए पहले सेटिंग में जाओ, एडिशनल सेटिंग में जाओ, फिर accessibility में जाओ, कौन करे भैया इतना कुछ। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी सेटिंग, एक ऐसी ऐप बताने वाला हूँ जिसका नाम है accessibility setting shortcut. इसकी लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। एक क्लिक में आप accessibility सेटिंग में पहुंच सकते हो। इवन अगर आपका talkback बंद है, आपका साथ छोड़ के चला गया है, तो आप तब भी जा सकते हो। मैंने आपको talkback बंद करके accessibility सेटिंग खोल के दिखाई है और साथ में भी दिखाई है कैसे काम करता है, किस प्रकार इसका यूज़ करना है। सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहना, मज़ा भी इस वीडियो में आपको आएगा। और ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इम्पॉर्टेंट ऐप है सभी के लिए, जो कि सभी के फ़ोन में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि accessibility सेटिंग के हमको कभी भी यूज़ ज़रूरत पड़ सकती है। तो क्या सोच रहे हो यार, इतनी इन्फॉर्मेटिव, मज़ेदार ऑल इन वन वीडियो है, संडे भी है, तो भाई लाइक की कमी बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। सभी लोग जो है लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर दबा देना और सब्सक्राइब कर लो यार जितने लोगों ने भी नहीं किया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, बहुत बार ऐसा होता है कि हमको जो है ना इमीडिएटली, मतलब तुरंत accessibility सेटिंग ओपन करनी रहती है। अब भैया कौन पहले accessibility जो है नॉर्मल सेटिंग को खोले, फिर एडिशनल सेटिंग में जाए, फिर accessibility में जाए, भैया इतना कौन करेगा। लेकिन हमको ओपन करनी रहती है। क्यों करनी रहती है? कभी कभी हमारा talkback बीच में बोलते बोलते बंद हो जाता है, भैया साथ छोड़ जाता है हमारा। और भी गाइस बहुत सी ऐसी जगहें होती हैं, या आपको टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग में जाना है, talkback मेन्यू से मिल नहीं रही, दिक्कत हो रही है, talkback बोलना बंद कर दिया, तो बहुत जगहें आपको accessibility सेटिंग में जाना पड़ता है। अब इसका एक सबसे शॉर्टकट से भी शॉर्टकट तरीका है, वो है accessibility मेन्यू। accessibility बटन दबाओ, उसके अंदर सेकंड नंबर पे accessibility सेटिंग आता है। लेकिन कई लोगों के फ़ोन में वो नहीं है, है ना, Android 9, 8 से नीचे वाले फ़ोन में वो नहीं है, या कई लोग यूज़ नहीं करना चाहते, या कई लोग उस शॉर्टकट पर जो है talkback ऑन ऑफ रख लेते हैं। तो बहुत से रीज़न होते हैं। फिर से उनको क्या करना पड़ता है, सेटिंग में जाओ, accessibility में पता नहीं कहाँ घुस घुस के वहाँ पर हमको ढूंढनी पड़ती है। तो बहुत सी समस्याएं रहती है। तो क्यों ना आप एक ऐसा ऐप ही रख लो अपने फ़ोन में, accessibility shortcut, और आप जब भी चाहो, इवन अगर आपका talkback बंद भी है तब भी आप ओपन कर सको। कैसे करना है वो मैं लास्ट में बताऊंगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इम्पॉर्टेंट ऐप है, क्योंकि accessibility सेटिंग का महत्व तो आप जानते ही हो, कभी भी हमको talkback ऑन ऑफ करना पड़ सकता है, दिक्कत हो जाए तो। इस ऐप में सिंपली आप जाओगे ना, एक क्लिक में आप accessibility सेटिंग में पहुंच जाओगे। देखिए मैं पहुंच के दिखाता हूं आपको। accessibility सेटिंग खोलेंगे, मतलब ये ऐप ओपन करेंगे, इसका नाम है accessibility setting shortcut, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर
Accessibility settings shortcut. Accessibility settings shortcut. Open button.
बस ये ओपन ओपन में पता नहीं कैसे फट रहा है, ये देखिए ओपन, जैसे अभी बाहर निकल के मेरा मारेगा भैया स्पीकर।
Open button.
तो अब यहाँ पर बस ओपन बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, खुल गई भैया।
Accessibility open. App lock. Settings. Couldn't recognize fingerprint.
Try.
भैया मेरा फिंगरप्रिंट नहीं खुल रहा है, हाथ में क्या लगा है पता नहीं।
App start. Accessible. Selected. General.
तो यहाँ पर ये ओपन हो गया है, है ना, accessibility setting.
Vision. Accessibility menu. Off slash.
ये देखिए सारी सेटिंग आ गई। विजन पे जाकर आप TalkBack वगैरह अपना On off कर सकते हो, ठीक है।
Vision. Back. Select to speak. Off. Talk. Talk back.
तो अब कितनी आसानी से कि घुस गए हम इसके अंदर, हमने कुछ भी नहीं किया, ऐप खोला, ओपन पे क्लिक किया और इसमें कुछ भी नहीं है।
Accessibility. Start.
आप इस प्रकार सेटिंग में पहुंच सकते हो। अब मान लीजिए TalkBack ने जो है हमारा साथ छोड़ दिया है, ठीक है।
Over. System.
TalkBack, चलिए अब हम बंद कर देते हैं TalkBack को, ठीक है।
Accessibility. Accessibility. Button.
पहले फ़ोन को साइलेंट से खोलेंगे।
Android. Air.
एक बार आपको बता देता हूँ Access open button आता कहाँ पर है, इसको ओपन करेंगे ऐप को,
Silent. Back. System launcher. Accessibility. Open. Button.
ठीक है। तो यहाँ पर मिडल स्क्रीन के थोड़ा सा ऊपर आपको ओपन बटन देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
Open. Button. Open. Open. Button.
चलिए अब हम बंद करेंगे TalkBack को।
Accessibility. Talk back off.
ये देखिए हमारी accessibility setting open हो गई, ये देखिए, है ना, बिना किसी की सहायता के हमने ओपन कर ली।
Talk back on. Selected. General.
चलिए हम फिर से सारा बैक चलेंगे, ठीक है।
Accessibility. Overview. System. Access.
अभी इस ऐप को भी हमने ओपन नहीं किया है। चलिए अब हम TalkBack बंद कर देते हैं।
Accessibility.
मान लीजिए हमारा साथ छोड़ गया ये, तू कहाँ चला गया मेरे दोस्त, मेरे को तेरे बिना कुछ फ़ोन एक्सेस करने में बड़ी दिक्कत हो रही है, मैं क्या करूँ।
Talk back off.
अब मैं मम्मी के पास जाऊँगा, मम्मी accessibility सेटिंग खोल दो। कैसे खोलते हैं मेरे को नहीं पता, किसी और से खुलवा ले जाके, ठीक है। तो मैं ही खोल देता हूँ, बस अब TalkBack ऑन कर देना। खोल के दे, ये ऐप खुल गई हमारी और ये accessibility सेटिंग खुल गई होगी। मैं TalkBack ऑन करता हूँ, खुल गई ना, हमारी बेइज्जती तो नहीं हो गई, देखिए खुल गई है ना।
Talk back on. Selected. Back. Selected. General. Vision.
तो मतलब कुछ भी नहीं है, डायरेक्ट मेरे को गाइज जो है यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखा है, है ना। मैंने डायरेक्ट accessibility सेटिंग ऐप को ओपन किया है। अगर आपको ऐप ओपन करने में भी दिक्कत है तो सिंपली गूगल असिस्टेंट से बोल दो ओपन accessibility ऐप शॉर्टकट, वो ओपन कर देगी। बहुत से तरीके ऐप खोलने के, तो एक सेटिंग में, एक क्लिक में आप accessibility setting में चले गए बिना किसी की मदद के।
Accessibility. Home. Stop.
अब अगर आपको आइडिया है कि accessibility के अंदर जाने के बाद TalkBack कैसे ऑन किया जाए तो आप ऑन कर सकते हो, नहीं तो अगर आप जानना चाहते हो कि बिना किसी की सहायता के TalkBack अगर बंद हो तो हम कैसे ऑन कर सकते हो, तो आप वीडियो के लिए कमेंट कर सकते हो, हम बनाएंगे। तो ये गाइज एक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इंटरेस्टिंग मज़ेदार ऐप है जो कि आपके हर समय पर बहुत काम आएगी, तो इसको आप ज़रूर इंस्टॉल रखिएगा। तो भैया उम्मीद है आपको जो है सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पेज से जुड़ सकते हो। फीमेल्स अगर ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो वो भी वहाँ से जुड़ सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।